असलाम अलेकुम व्यूवर्स दिस इस साहिबा और आज हम एक्टरिजेशन आफ वालनामल्स करने वादे हैं बाइ स्प्लिटिंग दे मिलिट्रम तो पहले हम क्या करेंगे इन दो टर्म्स को मल्टिप्लाय करेंगे ठीक है इन दो टर्म्स की प्रोड़क्ट निकालेंगे तो ह जाएगा 5 6 30 and here we have positive sign and here we have negative sign तो plus minus हो जाएगा minus ठीक है minus 30 x square ठीक है अब हमारा second step है वो यह है कि in 30 के हम factors निकालेंगे ठीक है तो पहला जो factor होगा 1 होगा 30 times 1 और 30 इस तरह से pairs बनाते जाएं दूसरा जो factor है that is 2, 2 15 x 30 ठीक है और फिर तीसरा 3 है 3 10 x 30 तो इस तरह से pair बन रहा है 4 का table नहीं लग रहा है 30 को 5 yes 5 6 x 30 अब 5 और 6 के बीच में कोई number नहीं है तो we will leave अब यह 4 pairs है इन चारो pair में कोई भी एक pair लेंगे जो minus 13 ले आए ठीक है और आप symbol इस तरह से दें कि answer जब multiply करें तो minus 30 हो और plus या minus करें तो minus 13 हो that means मैं symbol एक plus की दे रहे हूं और एक minus की तो इस तरह से plus minus multiply करेंगे तो answer minus होगा और minus जो symbol है मैं वो बड़े numbers को दे रहे हूं ताकि जब हम plus minus करें तो answer हमारा negative में आए ठीक है तो कौन सा pair लें इन चारों में से जो minus 13 है तो I am taking this pair यह ठीक है plus minus minus 15 में से दो हो गए तो बाकी बचे 13 और negative 13 होगा क्योंकि 15 के पास जो है negative symbol है ठीक है बड़ा number तो अब यह हमारी middle trim हो गई split किसमे plus 2x और minus 15x में ठीक है इन दोनों को multiply करेंगे तो हो जाएगा minus 30x square ठीक है और plus minus करेंगे तो minus 13x और यह होगा 6 अब हम इसे grouping कर देंगे ठीक है grouping method से solve करेंगे very simple इन दोनों में से common factor क्या है x दोनों को divide करता है तो अंदर बच जाएगा 5x plus 2 ठीक है x दोनों term से divide हुआ अब यहां बच देंगे minus कौन से table को लग रहा है 3 3 common factor निकल रहा है ठीक है बस 3 5 जा 15x minus minus हो जाएगा plus 3 2 जा 6 ओके यह bracket हो गए हमारी as common factor 5x plus 2 और बाकी जब बची x minus 3 simple यह हो गया factorize हम कर लेते हैं यहां पर 3 as a common factor निकल रहा है ठीक है 3 तीनों को divide करता है 3 जा 24 x square minus 3 2 जा 6 3 7 जा 21 x plus 3 9 जा 27 ठीक है अब इन दोनों का product निकाल देते है 9 जा 72 प्लस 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 आएगा ठीक है और variable नहीं देते हैं हम यह जंजट नहीं करता है वैसे भी x यह आने वाला ठीक है दोला factor होगा 1 72 और प्रिदूसर 2 3 जा 6 अब यह होगे पेर्स अब मुझे इस तरह सिंबल देनी है ताकि multiply करें तो plus है और plus minus करें तो minus तो मैं क्या कर रही हूं दो negative signs देते हूं इस तरह से तो मैंने जो है दो negative sign दे दी सबको ठीक है इस तरह से plus minus करेंगे तो minus में आएगा और multiply करेंगे तो plus में आएगा ठीक है कौन सा pair ले हम 27 आए तो यह pair सही दिख रहा है ठीक है minus minus plus 24 3 आजाएगा 27 और negative 27 आएगा ठीक है यह हों गे आए हमारा फेक्टराइज ओके कर दो कर दो कर दो कर दो है